नमस्कार दोस्तों Auto Tuch चैनल की नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं TVS स्कूटी एस गाड़ी के ऑल स्पेयर पार्ट्स। तो दोस्तों, ये स्पेयर पार्ट्स हमारे पास अवेलेबल हो गए हैं। दोस्तों, अगर आपको स्कूटी एस के स्पेयर पार्ट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको सभी स्पेयर पार्ट्स को दिखाने वाले हैं TVS स्कूटी एस के। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम आपको दिखाने वाले हैं हेडलाइट को। तो दोस्तों ये TVS स्कूटी एस की हेडलाइट है जो आज हम आपको अनबॉक्स करके दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको सभी स्पेयर पार्ट्स जो कि TVS स्कूटी एस में फिट होते हैं सबकी अनबॉक्सिंग दिखाने वाले हैं। और दोस्तों अगर आपको इन पार्ट्स को ख़रीदना है तो वीडियो के एंड तक बने रहें, क्योंकि वीडियो के एंड में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं कि कहां से आप इन स्पेयर पार्ट्स को ख़रीद सकते हैं। तो दोस्तों ये स्कूटी एस की हेडलाइट है जो कि एकदम ज़बरदस्त क्वालिटी की हेडलाइट हमारे पास अवेलेबल हो गई है। दोस्तों ये दोस्तों हमने इसको अनबॉक्स कर लिया है और क्वालिटी की बात करें तो एकदम प्रीमियम क्वालिटी की हेडलाइट है जो कि आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगी। क्वालिटी आप देख सकते हैं, क्वालिटी में आपको कोई भी कमी देखने को नहीं मिलने वाली है। तो दोस्तों ये स्कूटी एस की हेडलाइट थी जो हमने आपको अनबॉक्स करके दिखाई। चलिए दोस्तों अगले पार्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों इसमें एक और मॉडल आता है स्कूटी ओल्ड मॉडल, तो इसकी भी हेडलाइट आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगी। तो चलिए इसको भी हम आपको ओपन करके दिखा देते हैं। तो दोस्तों ये स्कूटी ओल्ड मॉडल जो गाड़ी आती रही स्कूटी ओल्ड मॉडल TVS की, ये उसकी हेडलाइट है। तो ये हेडलाइट भी आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगी। क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी भी आपको अच्छी क्वालिटी की देखने को मिल जाती है। तो चलिए अगले पार्ट पे चलते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हम आपको दिखाने वाले हैं TVS स्कूटी एस की ब्लॉक सिलेंडर किट। दोस्तों ये टीवीएस स्कूटी की ओरिजिनल ब्लॉक सिलेंडर किट है जो हमारे पास अवेलेबल हो गई है। तो चलिए इसको हम आपको अनबॉक्स करके दिखा देते हैं। दोस्तों ये टीवीएस की स्कूटी एस की hundred percent genuine spare part है। तो दोस्तों अगर आपको कोई भी स्पेयर पार्ट की रिक्वायरमेंट है तो हम हमसे आप कांटेक्ट करके कोई भी पार्ट को घर बैठे ऑर्डर कर सकते हैं। ये स्कूटी एस की ब्लॉक किट है जो आज हम आपको अनबॉक्स करके दिखा रहे हैं। तो ये दोस्तों हमने इस ब्लॉक सिलेंडर किट को अनबॉक्स कर लिया है और ये hundred percent genuine block cylinder kit है जो कि हमारे पास अवेलेबल है TVS स्कूटी एस की। चलिए दोस्तों अगले पार्ट पे चलते हैं और इस ब्लॉक सिलेंडर किट को रख देते हैं। दोस्तों ये है TVS स्कूटी ईएस का गियर किट। ये गियर बॉक्स की किट है दोस्तों जो कि हमारे पास अवेलेबल है। दोस्तों ये जितने भी गियर आपके TVS स्कूटी ईएस में लगते हैं सभी गियर हमारे पास अवेलेबल हैं। ये पूरी गियर किट आती है इसकी, जो कि हम आपको एक एक गियर को ओपन करके दिखाएंगे। तो सबसे पहले हम ये वाले गियर को ओपन कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार का ये गियर रहता है। तो दोस्तों ये गियर हैं जो कुछ आपको कुछ इस तरह के देखने को मिलेंगे जो कि आपके स्कूटी एस में फिट हो जाते हैं। तो देख दिखा देते हैं दोस्तों।
दोस्तों ये पूरे गियर की किट आती है। पूरी किट को हम आपको ओपन करके दिखाने वाले हैं।
डबल गियर।
इसको डबल गियर के नाम से जाना जाता है देसी भाषा में। और दोस्तों इसको ये दूसरी गियर है, इसको आपको शाफ्ट ड्राइव के नाम से जाना जाता है। इसको व्हील शॉफ्ट के नाम से भी जाना जाता है। तो ये गियर पूरी किट आती है दोस्तों। इसमें टोटल तीन गियर आपको देखने को मिलते हैं। तो ये दोस्तों इसको फाइनल गियर कहते हैं, जो ये हम अभी ओपन करके आपको दिखाने वाले हैं। दोस्तों इसको फाइनल गियर के नाम से जाना जाता है। चलिए इसको भी हम ओपन कर लेते हैं और आपको दिखा देते हैं। तो ये दोस्तों ये तीन गियर की किट रहती है जो हमारे पास अवेलेबल हो गई है दोस्तों। तो दोस्तों ये हमने इस गियर को ओपन कर लिया है। इसको फाइनल गियर के नाम से जाना जाता है, इसको शाफ्ट गियर शाफ्ट ड्राइव के नाम से जाना जाता है और इसको डबल गियर के नाम से जाना जाता है। तो ये दोस्तों गियर किट रहती है जो कि गियर बॉक्स में लगती है। जब आपकी गियर गियर बॉक्स से आवाज़ आने लगती है तो इसको बदलने की रिक्वायरमेंट रहती है। तो ये गियर किट भी आपको हमारे पास देखने को मिल जाने वाली है। चलिए अगले पार्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों ये है TVS scooty ES गाड़ी का पिस्टन। तो ये पिस्टन हमारे पास दोस्तों सभी साइज़ के आपको मिल जाने वाले हैं। ये सेम कंपनी का पिस्टन है। और पिस्टन की बात करें तो दोस्तों सेम कंपनी का पिस्टन ओरिजिनल सप्लाई में आपको देखने को मिलता है। तो सभी साइज़ के पिस्टन भी आपको हमारे पास देखने को मिल जाने वाले हैं। चलिए दोस्तों अगले पार्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों ये है हीरो सॉरी स्कूटी ईएस गाड़ी का इग्नाइटर कॉयल। तो ये इग्नाइटर कॉयल भी आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगी। ये निप्पॉन कंपनी की इग्नाइटर कॉयल है जो कि ओरिजिनल सप्लाई में आपको देखने को मिल जाती है। दोस्तों देख सकते हैं ये इग्नाइटर कॉयल है जो कि हमारे पास अवेलेबल हो गई है। अगर दोस्तों इसके कपलर की बात करें तो तीन पिन के कपलर के साथ में आपको इग्नाइटर कॉयल देखने को मिल जाती है। इसके साथ में आपको एक सिंगल केबल अलग से देखने को मिलती है। और दोस्तों ये रही इग्नाइटर कॉयल जो कि आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगी। चलते हैं दोस्तों अगले पार्ट की तरफ। तो दोस्तों ये है आपका TVS स्कूटी ES गाड़ी का क्लच शू। ये क्लच शू भी दोस्तों आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगा। ये स्कूटी ES का क्लच शू है दोस्तों, एएसके कंपनी का क्लच शू है। चलिए इसको भी हम आपको ओपन करके दिखा देते हैं और क्वालिटी दिखाते हैं। दोस्तों क्वालिटी की बात करें तो नो डाउट दोस्तों एएसके कंपनी का क्लच शू है तो कोई भी समस्या का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। एएसके के क्लच शू ओरिजिनल सप्लाई में आपको गाड़ियों में देखने को मिलते हैं। दोस्तों ये बुलेट में आपको ओरिजिनल इसकी सप्लाई देखने को मिलती है। बुलेट की क्लच प्लेट आपको ओरिजिनल एएसके की देखने को मिलती है। तो दोस्तों ये एएसके के क्लच शू हैं, स्कूटी ES के, ये भी आपको हमारे पास देखने को मिल जाएंगे। चलिए अगले पार्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों ये है TVS scooty ES गाड़ी का रियर ब्रेक ड्रम। ये रियर ब्रेक ड्रम भी आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी में आपको कोई भी कमी देखने को नहीं मिलने वाली है। एकदम प्रीमियम क्वालिटी का ये रियर ब्रेक ड्रम है जो कि आपको हमारे पास देखने को मिल जाने वाला है। चलो दोस्तों अगले पार्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों ये है आपका लॉक सेट। ये TVS स्कूटी ES का लॉक सेट है।
तो दोस्तों देख सकते हैं ये इग्निशन लॉक है, सॉरी इग्निशन लॉक दोस्तों ये चार पेन वाला इग्निशन लॉक है TVS स्कूटी एस का, जो कि हमारे पास अवेलेबल है अल्ट्रॉन कंपनी का। तो दोस्तों अगर आपको इस लॉक की भी रिक्वायरमेंट रहती है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये चार पेन के कपलर के साथ में आपको देखने को मिलता है। चलिए चलते हैं अगले पार्ट पे। तो दोस्तों ये है रियर शॉकअप। दोस्तों ये रियर शॉकअप है आपका TVS स्कूटी ईएस का। तो ये रियर शॉकअप भी आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये रियर शॉकअप को हमने अनबॉक्स कर लिया है। कुछ इस तरह का आपको ये रियर शॉकअप देखने को मिल जाता है। इंडोरेंस सॉरी एस्कॉर्ट कंपनी का ये रियर शॉकअप है, जो कि आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगा। चलिए दोस्तों अगले पार्ट पे हम चलते हैं और आपको और पार्ट्स भी दिखा देते हैं। तो दोस्तों ये है आपका स्कूटी ईएस गाड़ी के फ्रंट इंडिकेटर ग्लासेस। ये फ्रंट इंडिकेटर ग्लासेस है दोस्तों TVS स्कूटी ईएस के, जो कि आपको हमारे पास देखने को मिल जाने वाले हैं। और दोस्तों वहीं पे अपन बात करें तो ये है बैकलाइट ग्लास स्कूटी ईएस गाड़ी का, जो कि आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों ये है आपकी पेट्रोल टी। तो चलिए इसको भी हम आपको ओपन करके दिखा देते हैं। ये पेट्रोल टी भी आपको हमारे पास देखने को मिल जाने वाली है। ये TVS स्कूटी ईएस गाड़ी की पेट्रोल टी है। तो दोस्तों गाड़ी बहुत पुरानी हो गई है, लेकिन इसके स्पेयर पार्ट आज भी हमारे पास अवेलेबल होते हैं। पेट्रोल टी आपको कुछ इस तरह की देखने को मिलेगी। ये एआर कंपनी की पेट्रोल टी है दोस्तों। अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये दोस्तों TVS scooty old model जो रहती है उसका लॉक सेट है। तो चलिए इसको भी हम आपको ओपन करके दिखाते हैं। ये स्कूटी एस जो स्कूटी जो पहले आती रही पुराना मॉडल, ये उसका लॉक सेट है दोस्तों। तो ये लॉक सेट को हमने ओपन कर लिया है। ये कुछ इस तरह का लॉक आपको देखने को मिलता है। ये शेप पेन के कपलर के साथ में आपको इग्निशन लॉक देखने को मिलता है। तो ये लॉक भी आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगा। चलिए अगले पार्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों ये है आपकी क्लच पुल्ली की प्लेट। तो ये प्लेट भी आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगी। ये क्लच में प्लेट लगती है। तो ये क्लच शू के ऊपर कुछ इस तरह से फिट होती है प्लेट, ये हमारे पास अवेलेबल है। ये दोस्तों पैकिंग किट है TVS स्कूटी एस की पैकिंग किट। पैकिंग किट की अगर आपको रिक्वायरमेंट रहती है तो ये पैकिंग किट भी हमारे पास अवेलेबल रहती है दोस्तों। दोस्तों किक रेचेट है आपकी TVS स्कूटी एस की किक रेचेट। तो ये किक रेचेट भी दोस्तों हमारे पास आप, आपको अवेलेबल हो जाने वाली है। ये देख सकते हैं दोस्तों किक रेचेट आपको कुछ इस तरह की देखने को मिलेगी TVS स्कूटी एस की। चलिए अगले पार्ट पे चलते हैं। तो ये ये भी क्लच में प्लेट लगती है, क्लच का कोई आइटम है दोस्तों। तो ये क्लच के ऊपर ये प्लेट लगती है, तो ये प्लेट भी आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों लगभग हमारे पास सभी स्कूटी एस के स्पेयर पार्ट अवेलेबल रहते हैं, तो आप हमसे कांटेक्ट करके डिटेल्स ले सकते हैं। ये आपकी वेरिएटर प्लेट है दोस्तों। ये वेरिएटर प्लेट इसमें क्लच के बुश फिट होते हैं, तो ये वेरिएटर प्लेट भी आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगी। चलिए दिखाते हैं आपको अगला पार्ट। तो दोस्तों ये आ, क्लच का जो स्टे रहता है, ये क्लच स्टे की प्लेट रहती है, तो ये कुछ इस तरह की आपको देखने को मिल जाती है।
ये दोस्तों क्लच की स्प्रिंग है स्कूटी एस स्कूटर की। तो ये कुछ इस तरह की आपको क्लच स्प्रिंग देखने को मिल जाती है जो कि हमारे पास अवेलेबल रहती है। ये किक शाफ्ट है दोस्तों स्कूटी एस गाड़ी की किक शाफ्ट। तो ये किक शाफ्ट भी आपको हमारे पास देखने को मिल जाएगी, देख सकते हैं दोस्तों। चलिए अगले पार्ट पे चलते हैं। तो ये स्पार्क प्लग है दोस्तों, ये स्पार्क प्लग भी आपको देखने को मिल जाएगी हमारे पास। ये दोस्तों आपका क्लच योक है स्कूटी एस गाड़ी का क्लच योक। तो ये क्लच योक भी आपको हमारे पास मिल जाने वाला है। ये आपका ब्रेक योक है, ब्रेक योक क्लच योक दोनों हमारे पास अवेलेबल हैं स्कूटी एस स्कूटर के। चलिए दिखाते हैं आपको अगला पार्ट। तो दोस्तों ये है आपकी किक स्प्रिंग। ये किक स्प्रिंग भी दोस्तों हमारे पास अवेलेबल है, रिक्वायरमेंट रहती है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों ये है आपकी क्लच की स्प्रिंग, ये क्लच में फिट होती है, तो ये क्लच स्प्रिंग भी आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाने वाली है। ये दोस्तों क्लच स्टे है, ये क्लच स्टे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का क्लच स्टे आपको देखने को मिलता है। तो अगर ये आपको इस क्लच स्टे की रिक्वायरमेंट रहती है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों स्कूटी एस के हमारे पास लगभग सभी स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल रहते हैं। ये आपकी मैग्नेट की फ़ैन है, तो ये मैग्नेट फ़ैन भी हमारे पास अवेलेबल है, आप हमसे कांटेक्ट करके डिटेल्स ले सकते हैं। चलिए अगले पार्ट पे चलते हैं दोस्तों। तो ये आपका फोर्क असेंबली है, TVS Scooty ES की फोर्क असेंबली भी दोस्तों हमारे पास आपको अवेलेबल हो जाने वाली है। चलिए दोस्तों चलते हैं अगले पार्ट पे। तो ये है आपकी self motor, TVS scooty ES की सेल्फ मोटर भी दोस्तों आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाने वाली है। तो चलिए इसको भी हम आपको अनबॉक्स करके दिखाते हैं और इसकी क्वालिटी दिखाते हैं कि किस प्रकार की क्वालिटी आपको इस सेल्फ मोटर की देखने को मिल जाने वाली है। तो दोस्तों सेल्फ मोटर की बात करें तो कुछ इस तरह का सेल्फ मोटर है जो आपको स्कूटी ईएस का देखने को मिलने वाला है। मुकुट मुकुट की ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों सेल्फ मोटर भी आपको TVS Scooty ES का हमारे पास देखने को मिल जाने वाला है। चलिए दोस्तों अगले पार्ट पे नज़र मारते हैं। तो दोस्तों ये है आपका हेडलाइट ग्लास। यह है दोस्तों TVS Scooty ES का हेडलाइट ग्लास जो कि आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाने वाला है। क्वालिटी की बात करें तो एकदम प्रीमियम क्वालिटी का ये हेडलाइट ग्लास है जो आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाएगा। चलिए अगले पार्ट पे नज़र मारते हैं दोस्तों। तो ये आपका प्लग एडाप्टर है, सॉरी हॉर्स पाइप है ये। ये हॉर्स पाइप भी आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाने वाला है। यह है दोस्तों आपकी शर्रा कटोरी, कप कॉर्न सेट बोलते हैं। तो ये स्कूटी एस की कप कॉर्न सेट भी आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाएगी। ये जाडिका कंपनी की दोस्तों कप कॉर्न सेट है, एकदम प्रीमियम क्वालिटी की कप कॉर्न सेट भी मानी जाती है। तो ये भी आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाने वाली है।
दोस्तों ये है आपका किक लीवर, TVS scooty ES का किक लीवर भी आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाएगा। ये किक लीवर है, देख सकते हैं स्कूटी ईएस का। तो ये स्कूटी ईएस की किक लीवर की रिक्वायरमेंट है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये आपके बटन्स है दोस्तों, ये बटन्स भी आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाएंगे। ये डिपर स्विच, डिपर बटन है, ये डिपर बटन है दोस्तों, हेडलाइट डिपर बटन है, और ये आपका सेल्फ बटन है, और ये आपका हॉर्न बटन है। तो ये सभी बटन आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाने वाले हैं। चलिए अगले पार्ट पे नज़र मारते हैं। तो दोस्तों ये केबल्स हैं, सभी केबल्स हमारे पास अवेलेबल हैं। पहले हम आपको नज़र मार के दिखवा देते हैं। तो ये सभी केबल्स हमारे पास अवेलेबल हैं। ये चौक केबल है, ये आपकी फ्रंट ब्रेक केबल है, और दोस्तों ये आपकी एक्सीलेटर केबल है जो कि हमारे पास अवेलेबल है। ये आपकी रियर ब्रेक केबल है, ये भी हमारे पास अवेलेबल है। तो ये आपकी स्पीडोमीटर केबल है, ये भी आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाएगी। चलिए आते हैं पेट्रोल टैंक पे। तो ये पेट्रोल टैंक भी आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाएगा। ये स्कूटी ईएस का पेट्रोल टैंक है जो कि आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाएगा। एकदम प्रीमियम क्वालिटी का पेट्रोल टैंक है जो कि हमारे पास अवेलेबल हो गया है दोस्तों। देख सकते हैं पेट्रोल टैंक के साथ में आपको ये पेट्रोल टैंक की कैप भी देखने को मिल जाती है। और हर एंगल से आपको इस पेट्रोल टैंक को दिखा देते हैं। ये पेट्रोल टैंक भी आपको हमारे पास अवेलेबल हो जाने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों ये थे आपके TVS scooty ES के स्पेयर पार्ट्स। इसमें दोस्तों बहुत से स्पेयर पार्ट्स हम अपनी वीडियो में कवर नहीं कर पाए हैं। अगर आपको कोई भी पार्ट्स की रिक्वायरमेंट रहती है तो डिस्क्रिप्शन में हमने व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है और हम अपने स्क्रीन पे भी व्हाट्सअप नंबर मेंशन कर देंगे, तो आप हमसे कांटेक्ट करके कोई भी स्पेयर पार्ट्स की जानकारी हमसे ले सकते हैं। दोस्तों बहुत से बॉडी पार्ट्स भी हमारे पास अवेलेबल हैं जो हम वीडियो में कवर नहीं कर पाए हैं, तो आप हमसे कांटेक्ट करके डिटेल्स ले सकते हैं। Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए।